नमस्कार स्वागत आपका आप देख रहे हैं डीबियन नियूज और मैं हूँ आपके साथ एम राजाव जिलाके अली निगर्थाना छेतर से एक दिल दहला देने वाली खबर सामने आई है जहां धुमारा पकड़ी मुख मार पर हुमेरा पबलिक स्कूल से महच सो मीटर की दूरी पर एक घटना घटी जिसमें पकड़ी निवासी सरफराज नाम के यूबक की मौत हुई है घटना अब तक रहस का ही बिसे बना हुआ है सरफराज की मौत सरक हाथसे में कोई या किसी साजिस के तहट उसकी हत्या हुई है ये सवाल पुलिस के लिए अब तक रहस का बिसे ही बना हुआ है परिजनों के दवाब में बेनिपूर डियस्पी उमेशवर चोधरी ने खोजी कुता भी मंगवाया परन्तु कोई फाइदा नहीं हो पाया उधर घटना से आकरोशित लोगों ने पुलिस पर भी पत्राब किया जिसमें दो जवान जख्मी हो गए उधर बेनिपूर डियस्पी ने लास को अपने कबजे मिल लेकर दर्भांगा डियम सीच पोस्मार्टम के लिए भेज दिया है हलाकि परिजनों के शक के आधार पर थाना चेतर के लिल पुरगाउं से तीन लोगों को हिरासत में ले लिया गया है अब देखिए उड़ी इस रिपोर्ट को अब देखिए लिया तर्भाइब करत्या लगों के लिए अपने लिए विए भाइवजनों के लिए बिएव भाइव प्राइब को बाल सकते एंचराना良 ज데 हैं दो तक मारा है कि जर भी जर लिए उड़ा है इनidente इनने एंदीट इमेर सक्कुरन ओगराइब है कि यद इमेर shows频 थेशождения दौग वे जिए जब तक आप लोग पूरा प्रकिरिया नहीं किजिए अब तक डेड़ बोडी नहीं उठाएंगे जब तक डेड़ा सिदीकी साब सी उनको भी हमने सारा ख़वर को दिया है वोले ठीक हम बात करते हैं अब उसके आगे देखी क्या होता है कि भोर में हम सुए हुए थे हमको ख़वर गिया फुफु वेडी बोली कि सरफराज को मार के ठेक दिया अनरागाट के बगल में हो मेरा को भी धंकी दिया गया था लील पूर का बतला है उपर सासन को बूल दिया ऑगा कि मार के तुम्हारे दुलागो प्रेको को फेक देंगे वो घटना कर दिया साइथ और उसके बाद माने एक खारि वाला पक리 चुप पे आया था लग सर्फराज के भाई से पूछा दिलकस स दिलकस बतलाया कि नहीं है भाईआ तो वो सरफराज को फुन लगाया तो बोला हम लीलपुर में है तो बोला आप फंला जग़ आओ इसलिए कि कभी भी एक्सीडेंट होता है गारी हम लोग भी एक्सीडेंट की है तो मनें टंकी नहीं फटता टंकी को फारा गिया ठीक है और एक्सीडेंटल उसको बनाया गिया मोबायल आप बाया में एक्सीडेंट की है तो मोबायल हेलमेट दो-दो मोबायल आपका दहिना में क्या करने गिया हेलमेट दहिना में क्या करने गिया जूता दहिना में क्या करन मामला पेश आया है रात में यह कतल के पीछे लगता है कि प्री पलानिंग के तेहत की गई है और यह कतल आज से दो साल पहले सद्दाम कतल मामला भी इसी शातिराना अंदाज में जराहिम पेशों ने अन्जाम दिया था आज जो इस छेतर में कतल जैसा संगीन मामला सुलग रहा है अवाम में संसनी मची हुई है इसके पीछे पुलीस परसासन की भी सुस्त रफतारी है पुलीस काम नहीं करती है और पहले से भी सेनियर एसेसपी ने भी कहा है कि यह सब जो छेतर है कभी कभाल गाहे बगाए घटन करनी चाहिए और ये जो कतल का मामला पेश आया है पूरे इलाके के लोग दुखी है और पूरे इलाके के लोग पुलीस परसासन से अभी लम कहते हैं कि जो कातिल है उसको तुरत पकरे और सलाखों के पीछे भेजे पुलीस से इतमादलों का उट रहा है पुलीस अपने माम दर्भंगा में पुलीस इंतजामिया जिस तरह से कतल के मामले में दर्भंगा बहुत अमन शान्ती की जगह रही है लेकिन अभी जिस तरह से एक के बाद एक कतल का घटना घट रहा है कतल का मामला हुआ है गोली से दहल रहा है पूरा दर्भंगा दहल रहा है और दर्भंग पर फेल हो गई है ये सरकार आमन कानून बेवस्था को बनाए रखने में बरतमान में फेल हो गई है कतल का मामला हुआ करता था पिछले दो तीन दिनों से बहुत दुख है आज लोगों को घर से बाहर निकलना मुश्किल हो रहा है डर लग रहा है हर माँ अपने बेटे को अपना पेश आ जाए तो इसलिए सबसे पहले यहां के जो पुलिस महकमा के सेनियर अधिकारी है वो अभी लंब सेनियर एससपी गरीमा मलिक को पर खास्त करें और एससे एसपी को यहां लावे जो यहां करायम जरायम पेशों पर काबू पाए उसको सलाकों के पीछे भेज अधावने लोहों का एतमाज जो अभी पुलीस से उठ चुकी है कि तो रभातर को मार के हम फेख दे वो लिलपुड़ गाची में अधिकारी पक्री की बेटी है यह पुतो है बेटी है पक्री की बेटी है सोत्रार इसकी बेटी में लिलपुड में भी आई है सर लुन नो घ्याए बहुत है अभी पूरन उठ जिए अगार तो भुले की का तो एंट सभी घंशन लोगा ऐस बहुत तो एंचें लोगा साम आ रहा है दूरती हो या कहूं नमीला, अब बाले तहीं आवदक कलके है, याय मोरा उसपराजी, याय माता, बादे बादे तो के आली या राजा की, हाँ जार मधी सुआ गटना की सुचना पर हम लोग गटना असल पर आये हैं, आने के बाद यहाँ पर प्रिजनों के द्वारा बताया गिया है, कि कोई व्यक्ति मोटर सैक्ल से सामने गुलाने के आया रहा है, उसका परताल किया जा रहा है, डौग अस्पार्ड को गिलाया जा रहा है, जिससे इद्धों पहुचा जा सके उसके बाद अन्य बिंदू जो भी है, उस पर भी जो है, हम लोग संदाल करेंगे, मामने को भी गटना यहां बढ़ती जा रही है, यहां के लोगों का इसलिए आक्रोश है कि घटना के पीछे जो है, अब तक जो है, सो कोई कारवाई नहीं, इस जो है, अब जो है हम झेसा सब्के है